आईजाहान और इम्रान अबास का एक नए ड्रामा कोई चांद रख मेरे शाम पे एरवाइड डिजिटल पे जो है वो अन एर हो चुके है उसकी दो एपिसोड भी हो चुकी है इन दोनों ने जो है पहले भी काम कर चुके हैं ये दो ड्रामाज में तुम कौन पिया और मुहबबत तुमसे नफरत है तुम कौन पिया जो है वो दू बन पे अन एर हुआ था और मुहबबत तुमसे नफरत जो है वो जियो टीव पे अन एर हुआ था ऑन दोनों की हिट कि दुरों की जो कि यह पहुत अच्छी और शुक्सरल ड्रमा लग रहा है कि यह भाकी जो ड्रामा से निखों के जो है है और हेपी एंडिंग नहीं थीप हो एक साद एंडिंग थी कोई हैपी एंडिंग ने थी जिसमें दोनों को मिला दिया गया हूं जाना चाह रहे होंगे कि थर्ड ड्रामा जो इनका है कोई चांद रख मेरे शाम पर उसमें भी राइटर ऐसे ही करेंगे या फिर कोई हैपी एंडिंग का सीन है या फिर दोनों आखर महिल से हुशी जैसे जिन्दगी को दाने लग पड़ेंगे इस तरह वाला है तो आपको इस वोड़े में यह बताने जा रही हो कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है बलके इस जामे में भी आईजाहन के साथ वैसा ही और विचारी वाला कसूर हो जो उसका एक और रथ होने का जो उसका कसूर है इस वज़ज़ से उसे एक आईडियल मिसाली बीवी नहीं होने के जासे वो इन दोनों के रिष्टा जो है वो पहले तो शादी कर लेते हैं और कुछ अरसा रहते भी है लेकिन बाद में आईडियलिजम के पीछे भागते भागते जैन जो है वो डॉक्टर अबेल को तलाग दे देता है अन दूनों के इंचाव मांकर में क्या होगा यह तो आप्डराम देक के साथ देक ही नहींगे लेकिन आपको यह पिता दें कि जो डॉक्टर अबेल है वो जैन के साथ एंडिंग में नहीं रहेंगी बिल्कि डॉक्टर रबेल उमेर के साथ शादी कर लेंगी और उसके साथ हसी खुशी जिन्दगी को बसर करेंगी ड्रामा में क्या हो जा रहा है आप दुनों की इनकी केमिस्ट्री कैसे लगती है और आपके ख्याल में ये ड्रामा किस तरह का जा रहा है अपनी राइसे कमेंट सेक्शन में जरूर अगा कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को लाइक करना मत बूलेगा थैंक यू